नीलम मिश्रा चैनल में आपका स्वागत है। एक बार एक धोबी अपने रोज़ाना के नियम के अनुसार सुबह सुबह नदी पर कपड़े धुलने के लिए गया। वहाँ से वो कपड़ा धुल के जब लौटने लगा तो उसने नदी के किनारे पानी में कोई चमकता हुआ चीज़ देखा तो उसे बहुत सुंदर लगा। उसने झट से पूरी कोशिश करके नदी में से निकाल लिया और निकाला तो वो बहुत ही एक चमकदार पत्थर निकला। धोबी बड़ा खुश हुआ, बोला, ये तो बहुत अच्छा है, अपने गधे को पहनाऊँगा। और ऐसा सोचकर वो अपने गधे को पहनाने के लिए उसे रख लिया। घर आया और किसी तरह से उसे एक कपड़े में सिल के अपने गधे के गले में पहना दिया। और अब प्रतिदिन अपने गधे के साथ आने लगा और बड़ा खुश होता था कि कितना सुंदर लग रहा है मेरा गधा। और रात में भी गधे के गले से वो हीरा चमकता रहता था तो इसे बड़ा अच्छा लगता था कि रात में भी देखो पता चलता है। एक दिन क्या हुआ कि वो अपने रोज़ के काम से कपड़ा धुल के लौट के आ रहा था। इतने में एक जौहरी की निगाह गई उसके गधे पर। जौहरी ने देखा कि अरे ये तो हीरा है। जौहरी ने सोचा कि इससे ये हीरा किसी तरह से लेते हैं, क्योंकि ये तो heere ki kemat ही नहीं जानता। इसने हीरे को उसके गले में पहना के रखा है। पर अब जौहरी बहुत चालाक था, वो उसे बताना नहीं चाहता था। तो जौहरी उसके पास आया, बोला, ये गधे के गले में क्या पहनाए हो, कंकड़ पत्थर? तो धोबी ने बोला कि हाँ, एक पत्थर है, पर मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने उसे पहना दिया। तो बोला, हाँ वही तो पत्थर ही है। ऐसे इसने बोला कि जिससे उसे समझ में ना आए। उसने बोला, पर मुझे ये पत्थर बड़ा सुंदर लग रहा है, आ, क्या तुम मुझे बेचोगे? तो बोला कि नहीं नहीं, मुझे बेचना नहीं है, मुझे तो ये अच्छा लगता है, मैं इसके गले में पहना दिया हूँ, तब से रात में ये आराम से मुझे दिखाई देता है, मुझे रात में दीपक भी जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो बोला, हाँ वो तो ठीक है, पर अगर तुम चाहो तो इसके बदले मैं तुम्हें कुछ पैसे दे सकता हूँ। तो धोबी ने सोचा कि ये तो बहुत अच्छा है। तो उसने बोला कि हाँ, अगर आप पैसे देंगे तब मैं इसे दे दूँगा। तो जौहरी ने उसे बोला, एक आना लोगे? तो बोला, नहीं नहीं, एक आना नहीं, मैं तो इसके दो रुपये लूँगा। तो जौहरी ने बोला कि दो रुपये तो बहुत ज़्यादा है। तो उसने बोला कि अगर दो रुपये देने हैं तो दो, नहीं तो मैं नहीं बेचूँगा।
इतने में जौहरी ने सोचा कि बात ना बिगड़े, उसने फट से उसे दो रुपये दे दिए और वो पत्थर रूपी हीरा खरीद लिया। और धोबी बड़े मज़े से अपने गधे के साथ घर चला गया। इधर जब ये जौहरी घर पहुंचा, उसने जैसे ही हीरा निकाल के सोचा कि तिजोरी में डाल दे, वो हीरे के टुकड़े हो गए। वो हीरा कई टुकड़े में बट गया। तो इसने बोला, ये क्या? जब ये हीरा वो गधा पहना था तब तो ये बहुत सही था, अब जब मैं इसे लेके आया हूँ, इसको तराश के कुछ अच्छा बनाऊंगा तो ये टूट गया। तो उसने बोला कि हाँ, मुझे इसी बात का दुख है। जब तो वो गधे के गले में था और धोबी ने उसे रखा था तो मुझे उसकी जरा भी चिंता नहीं हुई, जरा भी कष्ट नहीं हुआ, इसलिए कि वो तो गधा ही था और वो धोबी ठहरा अनपढ़, उसे क्या पता मेरी क्या कीमत है। पर आप तो जौहरी हैं, आपको तो मेरी कीमत का पूरा एहसास है, आपको तो पता है कि मैं कितना कीमती से कीमती हूँ। पर मुझे इसी बात का तकलीफ है कि आपने मेरी कीमत दो रुपए लगाई, इसके लिए मैं अपना वजूद न बचा सका और मैं टूट गया। इसलिए हमारे पारखी नज़रों से जिस चीज़ की परख हमें आती है उसको हम सही कीमत लगाएं, चालाकी ना करें। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।
अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई हो तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। हमारा लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए इधर क्लिक करें और आपका मनपसंद वीडियो देखने के लिए इधर क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ क्लिक करें। धन्यवाद।